अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Rushda's kitchen. आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद करते हैं अल्लाह के फजल करम से आप सब लोग खैर से होंगे। आज फिर नई रेसिपी के साथ हाजिर है। हम यहाँ पे Burnt Garlic fried rice की रेसिपी आपसे शेयर करेंगे। ये खाने में बहुत ही डिलीशियस बनता है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम Burnt Garlic रेडी कर देंगे। उसके लिए हमने हाफ कप गार्लिक को चॉप करके रख दिए हैं और हाफ कप ऑयल को हमने पहले से गर्म करके रख दिए थे। अब ये अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें गार्लिक चॉप डाल देंगे। ऐसे कंटिन्यूसली चलाते हुए इसे अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे जब तक ये अच्छे से गोल्डन नहीं होता। इसी तरह से हम चलाते रहेंगे, क्योंकि लहसुन जब हम डालते हैं तो थोड़ा चिपकने लगता है, लेकिन जब अच्छे से तेल में गर्म होने के बाद डालेंगे तो ज़्यादा चिपकेगा नहीं। और इसे हम कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे, बिल्कुल भी हाथ नहीं रोकेंगे, नहीं तो ये नीचे चिपक जाएगा तो सारा जल जाएगा। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम ही रख दिया। इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए पाँच मिनट हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं होता। अब इसका कलर चेंज होने लगा है, थोड़ी देर और हम फ्राई कर लेंगे। इसका हमें जलाना नहीं है, बस ये अच्छे से गोल्डन हो जाए तब तक इसे फ्राई कर लेंगे। अभी अच्छे से गोल्डन हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। ये तेल गर्म है तो थोड़ा और गोल्डन हो जाएगा। अब ये अच्छे से गोल्डन हो गया है। इसे हम स्ट्रेनर में डाल के इसे छान लेंगे। ये जैसा बिरिस्ता बनता है वैसे ही ये क्रिस्पी बन के रेडी हो जाता है। अब हम इसे साइड में रख लेंगे और आगे की हम तैयारी कर लेंगे। हमने यहाँ पे 400 ग्राम बासमती राइस को एक घंटे के लिए सोक करने के लिए रख दिए थे। उसके बाद हमने इसे बॉईल करके इसे फुल बॉईल कर दिए हैं। जैसा हम चावल बनाते हैं वैसे ही हमने इसे अच्छे से बॉईल कर दिए। इसे अच्छे से हमने बॉईल करने के बाद ठंडा करने के लिए रख देंगे। और अच्छे से ठंडे हो गए हैं। यहाँ पे कुछ सब्जियाँ ले लिए हैं। उसमें हमने एक गाजर को ग्रेट करके रख दिया। एक कप हमने स्प्रिंग अनियन का वाइट पार्ट है, हाफ कप गोभी ले लिए है, one cup spring onion, 150 gram chicken को हमने बॉईल करके इसे श्रेड करके रख दिए। बॉईल करते हुए हमने half teaspoon ginger garlic paste और नमक डाल दिए थे। वन टेबल स्पून सेलरी को हमने चॉप करके रख दिया। आप इसकी जगह हरी धनिया के डंठल भी ले सकते हैं। यहाँ पे हमने red bell pepper, yellow bell pepper और कैप्सिकम, इन तीनों चीज़ों को हमने अच्छे से कट करके रख दिए हैं। वन टेबल स्पून भर के garlic crush, one teaspoon ginger crush, ये हमने जो गार्लिक को बर्न करके रख दिए थे वो है। वन टीस्पून भर के white pepper powder, two teaspoon भर के चिकन पाउडर, इसके हिसाब से नमक, दो अंडे ले लिए हैं, वन टेबल स्पून विनीगर ले लिए हैं। अब हम अंडे को अच्छे से बीट कर लेंगे, थोड़ा सा वन अब हम इसे साइड में रख लेंगे।
पिंच नमक डाल दिए थे।
अब हम राइस बनाना स्टार्ट कर लेंगे। हमने जो गार्लिक फ्राई किए थे उसका हमने ऑयल डाल दिए और थोड़ा सा हम तिल का ऑयल भी डाल दिए। जिंजर गार्लिक क्रश डाल देंगे।
इसे हाई फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक कि इसका कच्चापन चला नहीं जाता, इसी तरह से हम चलाएँगे। अभी अच्छे से फ्राई हो गया है, इसका हल्का सा कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें स्प्रिंग अनियन का वाइट पार्ट जो हमने निकाल के रख दिए थे वो डाल देंगे। इसे दो मिनट के लिए इसे चलाएँगे ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अभी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, हम इसे साइड में कर लेंगे और बीच में हम अंडा डाल देंगे जो हमने बीट करके रख दिए थे। इसे हम थोड़ी देर इस तरीके से फैला लेंगे। फ़ौरन स्पून नहीं चलाएँगे, बस इसे फैलाते हुए इसे चलाते रहेंगे ताकि ये छोटे छोटे इसके पीसेस बन जाए। अभी अच्छे से फ्राई हो गया अंडा, हमने इसे स्क्रम्बल कर दिए। अब इसमें सैलेरी डाल देंगे और बेल पेपर जो हमने कट करके रख देते वो भी डाल देंगे। इसे भी हम थोड़ी देर चला लेंगे। इसे हमें सॉफ्ट नहीं करना, बस हल्का सा एक क्रंची हो जाए जब तक हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अभी अच्छे से क्रंची हो गया है। अब हम गाजर और गोभी डाल देंगे क्योंकि गाजर और गोभी जल्दी से गल जाते हैं, इसके लिए हम लास्ट में डाल देंगे। अब हम इसमें स्प्रिंग अनियन डाल देंगे, हाफ़ डाल देंगे, हाफ़ बाद में डाल देंगे। अब चिकन बॉईल की भी वो डाल देंगे। एक एक करके सारी चीज़ें हम डालते जाएँगे। अब हम इसमें थोड़ा ऑयल डाल दिए क्योंकि थोड़ा ऑयल हमें कम लग रहा था, वही हमने गार्लिक का जो बचा हुआ था वो सारा डाल दिए। अब इसमें विनीगर, वाइट पेपर और चिकन पाउडर जो हमने निकाल के रख दिए थे वो भी डाल दिए। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमने ग्रीन चिली क्रश नहीं डाले थे, इसके लिए हमने ग्रीन चिली सॉस डाल देंगे टू टीस्पून। आपको जितना तीखा पसंद है उतना डाल सकते हैं। अब हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिए। अब हम इसमें बॉईल किए हुए चावल डाल देंगे। इसमें ज़्यादा सब्जियाँ नहीं जाती, लेकिन हम बच्चों को खिलाने के लिए ज़्यादा सब्जियाँ डाल दिए हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से नहीं करेंगे, हल्के हल्के से इसे मिक्स कर लेंगे, नहीं तो चावल टूट जाएँगे। अब हम Burnt Garlic जो हमने फ्राई करके रख दिए थे वो डाल देंगे। आधा हमने डाल दिया, आधा हम लास्ट में डाल देंगे ताकि मुंह में ये जब क्रिस्पी आ जाता है तो खाने के लिए बहुत मज़े का लगता है। अब हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें स्प्रिंग अनियन जो बचा हुआ था और गार्लिक बर्न बचा हुआ था वो सारा डाल दिए। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसे सर्विंग प्लेट में निकाल देंगे। Burnt garlic fried rice हमारा बिल्कुल रेडी है सर्विंग के लिए। हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल देंगे। लग रहा है ना टेम्पटिंग है, जितना दिखने में टेम्पटिंग है उससे कहीं ज़्यादा डिलीशियस भी बनता है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको हमारी सिंपल और इजी रेसिपी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। दुआओं में याद कीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।